हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग बात करते हैं नीति आयोग के द्वारा पहली बहुआयामी गरीबी सूचकांक, बहुआयामी गरीबी सूचकांक, इसको हम एमपीआई भी कहते हैं, multidimensional poverty index. अच्छा, सबसे पहले इसका ये नोट्स इंग्लिश में भी और हिंदी में भी दोनों अपलोड कर दिया गया है, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो जिनको डाउनलोड करना है वो कर सकते हैं। नीति आयोग के द्वारा, अच्छा यह पहला फैक्ट पहली, तो ये भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट रखना कि पहला सबको अच्छे से समझ लीजिए ताकि एक ही बार में आप पढ़ोगे तो आसान हो जाएगा। तो पहला जो है गरीबी बहुआयामी मल्टी डायमेंशनल गरीबी सूचकांक जारी की गई है और इसका आधार क्या है, तो 2015-16 की जो रिपोर्ट है, किसका किसका राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण के द्वारा जो 2015-16 का रिपोर्ट था उसके आधार पे ये बहुआयामी गरीबी सूचकांक जारी किया गया है। इसमें जो सबसे गरीब देश है वो बिहार है, तो बीपीएससी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट हो गया। और भी और भी चीजें हैं इसके अंदर। तो सबसे गरीब देश बिहार, उसके बाद झारखंड, फिर उत्तर प्रदेश। तो इनकी जो बिहार की जो पॉपुलेशन है सबसे परसेंटेज वाइज अगर गरीब करें तो पूरे देश में सबसे गरीब स्टेट है, फिर झारखंड, फिर उत्तर प्रदेश, ये एक हो गया। बिहार की 51.91% पॉपुलेशन, यानी आधे से ज्यादा पॉपुलेशन गरीब है। आप सोचिए, आधे से ज्यादा पॉपुलेशन गरीब है। झारखंड में 42% गरीबी है, उत्तर प्रदेश में 37.79% गरीबी है, उसके बाद मध्य प्रदेश और मेघालय की बारी आती है। लेकिन लेकिन जब पॉपुलेशन वाइज जाएंगे, जनसंख्या के आधार पे जाएंगे, तो यूपी के टोटल आबादी 19.98 करोड़ है, 19.98 करोड़ है, उसमें 37.79% जो आबादी है वो गरीब है, यानी 7.55 करोड़ आबादी जो है वो गरीब है। 7.55 करोड़ आबादी गरीब है। परसेंटेज वाइज बिहार ज्यादा है, लेकिन पॉपुलेशन वाइज उत्तर प्रदेश हो जाएगा। तो परसेंटेज वाइज तो बिहार है, लेकिन जब आप पॉपुलेशन वाइज देखेंगे तो उत्तर प्रदेश निकल जाएगा। 7.55 करोड़ आबादी है, जबकि बिहार की 10.4 करोड़ है। बावन परसेंट के हिसाब से अगर इसको आप देखें तो 5.4 करोड़ आबादी जो लगभग है वो गरीबी रेखा में है। ठीक है, राज्य की अगर हम बात करें तो केरल 0.71% के साथ सबसे कम गरीब राज्य है, सबसे कम। केरल के बाद गोवा की बारी आती है, फिर सिक्किम तीसरे पोजीशन पे, फिर तमिलनाडु और पंजाब। तो ये सब जो है वो अमीर राज्य के अंदर है। केंद्र शासित प्रदेश में देखें तो दादर और नागर हवेली सबसे ज्यादा गरीब है, उसके बाद जम्मू एंड कश्मीर, लद्दाख और फिर दिल्ली की बारी आती है। तो जे एंड के लद्दाख पहले था ना एक साथ, इसीलिए उसी आधार पर इसको निकाला गया है। इसमें कुछ टोटल वैसे बारह अलग अलग आयाम है, उसको देखेंगे हम लोग, लेकिन ओवरऑल देखिए तो यहाँ पे कुपोषण, माल न्यूट्रिशन के अंदर बिहार सबसे खराब पोजीशन में, बिहार ने रिकॉर्ड बना रखा है। उसके बाद झारखंड, मध्य प्रदेश है, तब उत्तर प्रदेश है, फिर छत्तीसगढ़ है। यहाँ पे और भी है, मातृत्व स्वास्थ्य से वंचित, यानी जो बच्चे हैं जिनकी मां का डेथ हो जाता है प्रेगनेंसी के दौरान, डिलीवरी के दौरान या उसके आसपास, तो वो स्कूल नहीं जाने वाली आबादी, रसोई ईंधन और बिजली से वंचित लोग जिनको नहीं मिल पाता, इस मामले में भी बिहार सबसे खराब है, सबसे पीछे है। बाल और किशोर किशोर मृत्यु दर में बिहार सेकेंड पोजीशन पे है, बाजी मारा है उत्तर प्रदेश ने, यानी उत्तर प्रदेश की हाल सबसे खराब है बाल और कृषि किशोर मृत्यु दर में, और उत्तर प्रदेश के बाद बिहार और मध्य प्रदेश की बारी है। स्वच्छता की बात करें तो यहाँ झारखंड की स्थिति सबसे ज्यादा खराब है सैनिटेशन के मामले में। तो ये सारा है। अब एक्चुअली ये जो multi multi dimensional poverty index है, इसके अंदर कहा क्या गया है कि ये जो बहुआयामी गरीबी सूचकांक है, 107 विकासशील देशों के बहुआयामी गरीबी सूचकांक मा, मापने की जो इंटरनेशनल पैमाना है, जो इंटरनेशनल पैमाना है उसी को फॉलो किया जाता है। इस पैमाने को तैयार किया था Oxford poverty and human development initiative के द्वारा। इनिशिएटिव और संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम ने मिलकर ने मिलकर 2010 में इसको विकसित किया है। इंटरनेशनल पैमाना है ये, इसी को नीति आयोग ने एक्सेप्ट किया, इसी को इसी आधार पर नीति आयोग ने यहाँ पे स्टार्ट किया इसको। राज्य का राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक इस विश्व स्तर की जो प्रणाली है इसी को एक्सेप्ट करता है, तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा जो राज्य है उसमें 12 प्रमुख घटकों का यूज किया गया है। इसको तीन मेन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, स्वास्थ्य यानी हेल्थ, शिक्षा, जीवन स्तर का मूल्यांकन। ये तीन कैटेगरी, तीन आ, तीन जो मेजर कैटेगरी, इसके अंदर टोटल 12 जो डायमेंशन है, यानी 12 जो मुख्य कंपोनेंट है, घटक हैं, उनको इस तीन डायमेंशन में डिवाइड किया गया है। इससे इस सूचकांक का मकसद क्या है? मकसद ये है कि हम मुख्य रूप से परिवार की जो आर्थिक और परिवार की जो आर्थिक हालात है और जो अभाव है उसको हम लोग देख सके। इस 12 के 12 आयाम में पोषण, बाल और किशोर मृत्यु दर, प्रसव पूर्व देखभाल, खाना पकाने का फ्यूल, ईंधन, फिर स्वच्छता, पीने का पानी, बिजली, आवास, संपत्ति जो एसेट है, शिक्षा, स्कूली शिक्षा के वर्ष, स्कूल में उपस्थिति कितनी होती है, बैंक खाता, इन सब आधार पे इसको निकालने की बात, इन सब आधार पे इस डायमेंशन को तय किया गया है। तो इसको याद कर लीजिएगा, सवाल यहीं से होगा, कहीं यहां से बाहर कहीं नहीं जाएगा।